साहित्य मंडल गोंदिया द्वारा रविवार को गोंदिया के अंगूर बागीचे के समीप गजानन कॉलोनी में 12 जून को शाम 6 बजे कवि छगन पंछे छगन के आवास पर अद्भुत काव्य संगोष्ठी का आयोजन किया गया था। कार्यक्रम की अध्यक्षता शहर के वरिष्ठ कवि मानिक गेदाम ने की। युवराज गंगाराम मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित थे। कार्यक्रम की शुरुआत माता शारदे की पूजा और दीप प्रज्वलित कर की गई। शशि तिवारी की सुरीली आवाज में सरस्वती वंदना से काव्य कार्यशाला का शुभारंभ हुआ। प्रमोद सोनी के कुशल संचालन में किशन लाल सिंह, लक्ष्मीकांत कटारे, सुरेंद्र जगने, प्रकाश मिश्रा, निखिलेश सिंह यादव, सुरेश बंजारा, युवराज गंगाराम, शशि तिवारी, छगन पंचे छगन ने कविता पाठ किया। किशनलाल सिंह ने ना जाने कितनी नजर लगी है मेरे प्यारे देश को गीत प्रस्तुत किया। लक्ष्मीकांत कातरे ने जहां जीवन बीमा समेत अन्य विषयों पर बेहतरीन व्यंग्य फिल्माया, वहीं सुरेंद्र जगने ने बड़े पेट का दर्द बयां करते हुए हास्य का माहौल बनाया। प्रकाश मिश्रा ने जीवन में संगीत नहीं तो क्या जीना गाने से सकारात्मक जीवन को प्रेरित किया। निखिलेश सिंह यादव ने कहा, शायद मरने के बाद भी मुझे चैन नहीं मिलेगा। सुरेश बंजारा ने आग कहीं पर भी जलता पूरा हिंदुस्तान है जैसे ज्वलंत मुद्दों पर कविता पाठ किया और युवराज गंगाराम ने ताराज देश बचे लिखा। छगन पंचे छगन ने हिस्सा अधर्म है, अहिंसा ही परम धर्म है के माध्यम से परस्पर विरोधी शब्दों और वाक्यों की उपयोगी कविता का पाठ किया। शशि तिवारी ने अपने गाने रोज रोज जीना है, रोज रोज मरना है, होना तो होना है, उसे क्या डरना है के साथ शादी के बंधन में बन गए। प्रमोद सोनी ने कवि तू अपनी कलाम निकला के गीत के माध्यम से कवि को लिखने का सार्थक उद्देश्य देते हुए देश के सामाजिक मामलों और जिम्मेदारियों से जुड़ने की बात कही। कार्यक्रम के अध्यक्ष मानिक गेदाम ने मराठी कविता के माध्यम से आज के छात्रों की विचारधारा का वर्णन किया। कार्यक्रम के अंत में कवि छगन पंछे छगन ने सभी का धन्यवाद किया। बीसीएन न्यूज के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर।